क्या आप जानते हैं कि तस्मानिया का 2021 व 22 का Skilled Migration प्रोग्राम नए एप्लीकेशंस के लिए बुधवार 4 अगस्त 2021 रात 12 बजे से शुरू हो रहा है। 2021 व 22 प्रोग्राम ईयर के लिए तस्मानिया के नॉमिनेशन कोटा में सब क्लास 491 के लिए 2200 जगह और सब क्लास 190 के लिए 1100 जगह हैं। इनमें से लगभग 500 स्थानों का इस्तेमाल 2021 व 22 प्रोग्राम ईयर से एप्लीकेशंस के लिए किए जाने का अंदाज़ा है। डिटेल्ड न्यूज़ जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें और हाँ, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की तरफ से हमारे इमिग्रेशन इन्फॉर्मेशन और news channel A to Z immigration updates में आपका हार्दिक स्वागत है। 2021 व 22 के प्रोग्राम ईयर्स के लिए नॉमिनेशन रिक्वायरमेंट्स में बहुत कम चेंजेस किए गए हैं। माइग्रेशन टैस्मेनिया वेबसाइट में कैंडिडेट्स के लिए और भी बहुत सी जानकारी और स्पष्टीकरण है। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी का सारांश बताने जा रहे हैं। कैटेगरी वन टैस्मेनियन में ग्रेजुएशन करने वालों की है जिसमें एम्प्लॉयमेंट ज़रूरी नहीं है। हालाँकि रोजगार या बिजनेस ऑपरेशन के एविडेंस को उनके असेसमेंट में ध्यान में रखा जाएगा जहां एम्प्लॉयर अच्छी तरह से एस्टैब्लिश है और कम से कम 12 महीनों के लिए तस्मानिया में काम कर रहा है। एम्प्लॉयमेंट का टाइम तीन महीने से ज़्यादा हो गया है। एप्लीकेंट का अपना बिजनेस कम से कम छः महीने से चल रहा हो या जहां कैंडिडेट नॉमिनेशन के लिए अपना एप्लीकेशन जमा करने से पहले कम से कम पिछले छः महीनों से डेयरी, मीट, अकोमोडेशन, लॉजिस्टिक्स या फार्मिंग इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, उनके पास कम से कम सर्टिफिकेट तीन का रेलेवेंट इंडस्ट्री ट्रेनिंग पूरा किया होना चाहिए। कैटेगरी टू उन लोगों के लिए है जो तस्मानिया में काम कर रहे हैं, जिसमें ऐसे उम्मीदवार हैं जिनके पास टैस्मेनियन स्किल्ड ऑक्यूपेशन लिस्ट में से किसी एक ऑक्यूपेशन के लिए स्किल्स असेसमेंट है या वे कम से कम तीन महीने के लिए रिलेटेड पोजीशन में काम करने के बाद सब क्लास 491 नॉमिनेशन के लिए एलिजिबल होंगे। या तस्मानिया में बसने के सच्चे इरादे को दर्शाने में मदद करने के लिए ऐसे Applicants जिनके पास मौजूदा एक temporary skilled shortage visa sub class 482 है और जिन्होंने अपने टैस्मेनियन बेस्ड स्पॉन्सरिंग एम्प्लॉयर के साथ 12 महीने से कम समय तक काम किया है, उन्हें अपने करंट स्पॉन्सरिंग एम्प्लॉयर से सपोर्ट का एक लेटर देना होगा। या फिर तस्मानिया में चालू एक वेल एस्टैब्लिश्ड बिजनेस से नॉर्मली कुछ चीज़ें होने की उम्मीद की जाएगी, जैसे कि permanent business signage, active ongoing online presence, advertising और मार्केटिंग, रजिस्टर्ड बिजनेस लोकेशन के रूप में टैस्मेनियन एड्रेस, एक लोकल लैंडलाइन कॉन्टैक्ट नंबर, एक ऑनगोइंग ऑफिस स्पेस जो कैजुअल या वर्चुअल नहीं है, और बताए गए बिजनेस लोकेशन पर एम्प्लॉयज़ का परमानेंट रिप्रेजेंटेशन। या अपने एम्प्लॉयर के साथ काम करते हुए इंडस्ट्री बेस्ड ट्रेनिंग का पीरियड लोअर स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट के लिए करियर डेवलपमेंट की संभावनाओं को दर्शा सकते हैं या मौजूदा क्वालिफिकेशंस के लिए ऑप्शंस जो लार्जर पॉपुलेशन सेंटर्स में अवेलेबल नहीं है।
Bridging visa holders seeking migration Tasmania Administrative Appeals Tribunal या ऑस्ट्रेलियन फेडरल कोर्ट में वीज़ा से इनकार या रद्द करने के फैसले का रिव्यू करने वाले कैंडिडेट्स के एप्लीकेशन स्वीकार करेगा। हालाँकि वे नॉमिनेशन कंफर्म नहीं करेंगे जब तक कि कोई एप्लीकेंट Australia छोड़ने की रीजनेबल एबिलिटी नहीं दिखा सकता, अपना स्किल्ड वीज़ा एप्लीकेशन जमा कर सकता है और भविष्य में Australia के लिए वापस लौट सकता है, और इसमें जो एविडेंस शामिल हो सकते हैं वो हैं। Australia से डिपार्चर की अनुमति देने के लिए ब्रिजिंग वीज़ा बी के ग्रांट का एविडेंस, न्यूजीलैंड में एंटर की अनुमति देने वाले वीज़ा का एविडेंस, अगर ट्रैवल बबल कंट्री की यात्रा नहीं कर सकते, ऑस्ट्रेलियाई सरकार के ट्रैवल एग्जेम्पशन क्राइटेरिया को पूरा करने के लिए उचित दावे प्लस उनके करंट एम्प्लॉयर का एक पत्र यह स्वीकार करते हुए कि वे अपना वीज़ा एप्लीकेशन जमा करने के लिए Australia से रवाना हो रहे हैं, तो वीज़ा और ट्रैवल एग्जेम्पशन प्रोसेस के दौरान उनकी एब्सेंस को बढ़ाया जा सकता है और यह कि उनका रोजगार वापसी के बाद भी अवेलेबल रहेगा और ट्रैवल अरेंजमेंट्स के एविडेंस। जहां एक नॉमिनी अपना वीज़ा एप्लीकेशन जमा करने में असफल रहा है, वो माइग्रेशन टैस्मेनिया उन्हें रिनॉमिनेट नहीं करेगा। इन सर्कमस्टांसेस में नॉमिनीज को एक नया नॉमिनेशन एप्लीकेशन जमा करना होगा। इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि उनके एक और नॉमिनेशन को मंजूरी दी जाएगी। क्या है तस्मानिया के 2021 व 22 के प्रोग्राम ईयर्स का लक्ष्य और priorities? Tasmanian state nomination skilled migration Tasmanian businesses को सपोर्ट करता है और स्टेट की वर्किंग एज पॉपुलेशन को बढ़ाता है। ये ऐसे माइग्रेंट्स को आकर्षित करने और बनाए रखने में मदद करता है जिनकी एम्प्लॉयर्स को फिलहाल ज़रूरत है या लंबे टाइम में स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट के जरिए तस्मानिया में बसने की क्षमता के साथ साथ और भी बिजनेस एक्टिविटीज़ से लोकल लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी। माइग्रेशन टैस्मेनिया की नॉमिनेशन प्रायोरिटीज़ हैं एम्प्लॉयमेंट और क्रिटिकल रोल से रिलेटेड स्किल्स असेसमेंट वाले उम्मीदवार, टैस्मेनियन स्किल्ड ऑक्यूपेशन लिस्ट से संबंधित एम्प्लॉयमेंट और स्किल्स असेसमेंट वाले कैंडिडेट्स, दूसरे स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट में उम्मीदवार ANZSCO skill level one to three related skills assessment के साथ। नए बिजनेस के मालिक local Australian citizens, permanent residents या प्रोविजनल वीज़ा होल्डर्स के लिए सब्सटैंशियल एम्प्लॉयमेंट के अवसर देते हैं। और दूसरे सभी एलिजिबल कैंडिडेट्स जिनके पास तस्मानिया की ज़रूरतों के लिए रेलेवेंट स्किल्स या ट्रेनिंग है और जो स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट के जरिए तस्मानिया में जेन्युइन योगदान देने में सक्षम हैं। इन प्रायोरिटीज़ के अनुसार एप्लीकेशंस पर विचार किया जा रहा है, जिसमें क्रिटिकल रोल्स वाले लोगों को पहले नॉमिनेट किया गया है। मौजूदा Applicants जो क्रिटिकल रोल्स में नहीं हैं, उन पर क्रिटिकल रोल्स के लिए प्रायोरिटी वाले एप्लीकेशंस पर एक्शन किए जाने के बाद ही विचार किया जा रहा है। प्रैक्टिस में प्रायोरिटीज़ एक से तीन में Applicants को ऑनगोइंग बेसिस पर अप्रूव्ड और नॉमिनेट किया जाएगा। टाइम टाइम पर दूसरे एलिजिबल Applicants को नॉमिनेट किया जाएगा यदि सफिशिएंट कोटा स्थान अवेलेबल हैं। अवेलेबल नॉमिनेशन प्लेसेस के लिमिटेड नंबर को देखते हुए प्रायोरिटी चार और पाँच Applicants को उनके एप्लीकेशन पर विचार करने के बाद कुछ हफ्तों तक आउटकम नहीं मिल सकता है। तस्मानिया के 2021 व 22 के प्रोग्राम ईयर्स की क्रिटिकल रोल्स क्या हैं?
इन रोल्स में शामिल हो सकते हैं तस्मानिया सरकार द्वारा अटैच और तस्मानिया की कोविड 19 फीडबैक में सीधे मदद करना, टैस्मेनियन हेल्थ सर्विस के साथ सभी जनरल नर्सिंग और मेडिकल पोजीशंस के साथ क्रिटिकल मेडिकल सर्विसेज प्रदान करना, इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियरिंग और मेंटेनेंस जैसे dams, large high complexity bridges, irrigation schemes, transport logistics planning और मेंटेनेंस, एग्रीकल्चर जैसे artificial insemination technicians, livestock pregnancy scanners और एसेंशियल चीज़ों की सप्लाई में हाईली स्किल्ड और स्पेशलाइज्ड रोल्स और सेवाएं जो एप्लीकेंट के बिना खतरे में होंगी। लोअर स्किल्ड पोजीशंस जैसे कि retail workers, harvest labour, delivery drivers या वेयरहाउस स्टाफ क्रिटिकल रोल्स के रूप में शामिल नहीं हैं।
हमें उम्मीद है कि आपको हिंदी भाषा में इमिग्रेशन रिलेटेड सही जानकारी पहुंचाने की हमारी यह कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट्स में अपने सजेशंस और फीडबैक जरूर दें। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, बेल आइकन को अभी दबा दीजिए। अपना कीमती समय देने के लिए एक बार फिर से धन्यवाद। एक अन्य वीडियो के साथ जल्दी ही आपसे दोबारा मुलाकात होगी।